राजस्थान के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि online classes और आपके इस चैनल पर चार विषयों की कक्षाएँ हमेशा अपलोड की जा रही है और आज हम हिंदी साहित्य की कक्षाएँ शुरू कर रहे हैं। वैसे हिंदी साहित्य की कक्षाओं के बारे में आपको बता दूँ कि हिंदी साहित्य, लगभग हिंदी साहित्य, संपूर्ण हिंदी साहित्य पहले से अपलोड कर दिया गया है, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के या इसके चैनल के वीडियोज़ पर जाकर के आप देख सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप पर के निर्माण किया गया है, जिसमें तीसरा व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है। दो व्हाट्सएप ग्रुप पूरे हो गए हैं। तीसरे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ करके भी आप संपूर्ण हिंदी साहित्य का अध्ययन कर सकते हैं। हिंदी साहित्य के अध्ययन के साथ साथ यहाँ पर अपने चार विषयों की जो कक्षाएँ लगाई जाती है उनके बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। आज हम पढ़ेंगे गोस्वामी तुलसीदास 1532 से 1623। जैसे आपको पता है कि साहित्य में एक परिचय, कवि परिचय या लेखक परिचय पूछा जाता है, तो परिचय से संबंधित गोस्वामी तुलसीदास का परिचय है वो हिंदी अनिवार्य के अंतर्गत भी करवाया गया है और हिंदी साहित्य में भी इसका परिचय और इसकी मुख्य मुख्य व्याख्याएं वो पहले से अपलोड कर दी गई है। आज हम इसकी डिटेल्ड जो व्याख्या है, यानी मंदोदरी की रावण को सीख, संपूर्ण व्याख्या का अध्ययन करेंगे। यानी एक कक्षा में जिस प्रकार हम संपूर्ण व्याख्या का अध्ययन करते हैं वैसे ही इसका अध्ययन हम करेंगे, इसके प्रश्नोत्तर भी हम देखेंगे। तो प्रिय विद्यार्थियों से कहना चाहूँगा कि आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, या जैसे अपने जो नंबर है इन नंबरों पे भी आप यानी nine six one zero two zero eight two nine five पर भी आप जुड़ करके और अपने इस चैनल से संबंधित और अन्य विषयों की कक्षाओं से संबंधित संपर्क कर सकते हैं, कक्षाओं का अध्ययन आप कर सकते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों से कहना चाहूँगा, अपने यहाँ से जैसे अंग्रेजी दसवीं और बारहवीं, हिंदी अनिवार्य, हिंदी साहित्य, राजनीति विज्ञान, हिंदी व्याकरण, इन सभी की कक्षाएं अनवरत अपलोड होती रही है। तो आप अधिक से अधिक विद्यार्थी इसमें भाग लें ताकि हम एक दिन एक लाइव कक्षा का आयोजन भी करें, जिसमें इन चारों विषयों की सप्ताह में एक बार लाइव कक्षाएं हो और टेस्ट का आयोजन भी करेंगे, जिसमें आप टेस्ट देंगे और आपके टेस्ट के अंकों का अंक भी आपको सुनाए जाएंगे और वर्ष के अंत में आपको पीडीएफ जो है वो भी उपलब्ध करवाई जाएगी। अन्य जो परीक्षा संबंधी निर्देश है वो भी आपको दिए जाएंगे। तो आज हम शुरू करते हैं मंदोदरी की सीख। बहुत ही अच्छा पाठ है और बहुत ही सुंदर व्याख्याएं हैं। सबसे पहले देखिए सुन्दरकांड में से जो पहला ही जो चौपाइयाँ हैं उसमें तुलसीदास क्या कहते हैं।
कंत करस हरिसन परिहरऊ, कंत करस हरिसन परिहरऊ, मोर कहा अति हिय हित धरहु, समुझत जासु दूत कई करनी, स्रवहि ग्रब रजनीचर घरनी, तासु नारी निज सचिव बोलाई, पटवहु पठवहु कंत जो चैहु बलाई, तव कुल कमल विपिन दुखदाई, सीता शीत निशा सम आई। सुनहु सुनहु नाथ सीता बिनु दीने, हित तुम्हार ने शंभु अज कीने। देखिए, सबसे पहले आपको जब इसकी व्याख्या करनी होती है तो हमें क्या करना होता है? सबसे पहले हमें प्रसंग लिखना होता है, दूसरा व्याख्या लिखनी होती है, तीसरा उसका विशेष लिखना होता है। तो सबसे पहले हमें प्रसंग लिखना है, तो इसमें आप प्रसंग जितना भी इस पाठ से संबंधित प्रसंग है वो आप इस प्रकार लिखेंगे, यानी इसमें लगभग सारे ही रामचरितमानस के हैं, तो आप इसमें प्रसंग आप इस प्रकार लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश प्रस्तुत पद्यांश कविकुल शिरोमणि गोस्वामी तुलसीदास द्वारा विरचित रामचरितमानस के सुन्दरकांड से उद्धृत है। संध्या समय रावण अपने महल में आए, तब मंदोदरी ने विनीत स्वर में अपने पति को समझाती हुई जो कहा, उन इन पंक्तियों में उन्हीं का उल्लेख है। व्याख्या देखिए, अब व्याख्या कैसे करेंगे? व्याख्या के संबंध में हमें इसे समझना होगा, बहुत ही सरल है ये, पहले इसको समझना होगा। मंदोदरी रावण के पास जाकर के अपने पति से कहती है, कंत करस हरिसन परऊ, अर्थात हे पतिदेव, भगवान श्री राम से जो आपने विरोध कर रखा है उसे छोड़ दीजिए। परिहरहु अर्थात छोड़ दीजिए, त्याग दीजिए। मोर कहा अति हित ही दरो, और मोर कहा जो मैं कहती हूँ वह अपने हृदय में धारण कीजिए। ही यानी हृदय में धर हुए नहीं धारण कीजिए, अपने हृदय में धारण कीजिए। समुझत जासु दूत कई करनी, समझिए जिनके दूत भी कई कार्य कर देता है, और जिनके दूत जिनके दूत के कार्यों को सुनकर के समुझत, समझ मतलब समझ करके, जासु दूत, दूत नहीं है दूत है, दूत यानी मंत्री हनुमान, मंत्री यहाँ पर हनुमान की ओर इंगित किया गया है कि जिनके दूत के बारे में सुनकर के और राक्षसों की स्त्रियों के गर्भ गिर जाते हैं। सर्वही सुनकर गर्भ रजनीचर गिरनी, रजनीचर गिरनी राक्षसों की स्त्रियों के गर्भ गिर जाते हैं। तासु नारी निज सचिव बोलाई, है पतिदेव, उनके सचिव को बुला करके, उनके मंत्री को बुला करके, पठवहु कंत जो चहु बलाई, हे पतिदेव यदि आप अपना भला चाहते हैं, चहु भलाई मतलब चहे हो यानी चाहते हो, यदि आप अपना भला चाहते हो तो उनके सचिव को बुला करके और उनकी पत्नी सीता को लौटा दीजिए। तब कुल कमल विपिन दुखदाई, तब कुल अर्थात आपके कमल रूपी जो वंश है, कुल यानी वंश, विपिन दुखदाई, विपिन रात्रि, सीता शीत निशा सम आई, यानी सीता है वो आपके कमल रूपी वन को शीत रूपी रात्रि के रूप में नष्ट करने के लिए आई है। सम यानी समान, और यहाँ शीत निशा शीत सम आई, यहाँ पर उपमा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? यहाँ पर उपमा अलंकार है। यानी तवकुल कमल विपिन दुखदाई, सीता शीत निशा सम आई, सुनहु नाथ सीता बिनु दीने। हे पतिदेव सुनिए, सीता को बिना दिए हित न तुम्हारे शंभु अज कीने। सीता ये को यदि आप नहीं लौटाएंगे तो आपका हित या आपका भला या आपको बचाने वाला स्वयं शंभु यानी शिव और ब्रह्मा जी भी आपका हित नहीं कर सकते, आपका भला नहीं कर सकते, अर्थात आपको उनके क्रोध से नहीं बचा सकते। दोहे में लिखा है कि राम राम बान अहिगन सरिस। हे पतिदेव, राम के बाण हैं अहिगन, अहि का अर्थ होता है सांप, गन यानी समूह, सरिस यानी समान। राम के बाण है वो सांपों के यानी जहरीले नागों के समूह के समान है। और निकष निकर निशाचर भेक, और आपके जो निशाचर हैं, आपके राक्षस हैं, वो मात्र मेंढकों के समान है। जब लग ग्रसत न तब लगी जतन करहु तज टेक। हे पतिदेव, जब तक उनके बाण जो है वो आपके निशाचर अर्थात आपके मेंढक रूपी या निशाचर रूपी मेंढकों को ग्रसित नहीं कर ले, अर्थात उन्हें नष्ट नहीं कर दे, उससे पहले पहले आप उन्हें बचाने का यत्न कीजिए, प्रयास या प्रयत्न कीजिए। आगे देखिए व्याख्या हो गई। इसमें आप विशेष क्या लिखेंगे? देखिए विशेष में इस प्रकार प्रत्येक में विशेष लिखना ही है। मंदोदरी को आदर्श भारतीय नारी के रूप में चित्रित किया गया, जैसा आपने देखा है, क्योंकि अपने पति को समझा रही है। दूसरी बात देखिए, रावण को श्री राम के शौर्य पराक्रम और परमात्म तत्व को बताकर उसे बुराइयों को त्यागने के लिए संकेत किया है कि आप श्री राम के बल और पराक्रम को नहीं समझते हैं। चौपाई और दोहा छंद में विरचित इस रचना में अनुप्रास और रूपक अलंकार भी है। अनुप्रास, रूपक और उपमा अलंकार भी है। यानी विपिन जो है ना, उसमें विपिन वहां पर रूपक अलंकार है। भाषा अवधि है जिसमें उचित लय यति गति का प्रयोग हुआ है। इस प्रकार तो आपको ये लिखना है। अगला देखिए, अगली चौपाई में क्या कहते हैं। अब ये लंकाकांड में है, क्या कह रही है कि मंदोदरी सुन्यो प्रभु आयो, मंदोदरी सुन्यो प्रभु आयो, कोतक कोतुक ही पायोदी बनायो, पाथोदी बनायो, पाथोदी समुद्र। मंदोदरी ने सुना कि भगवान श्री राम समुद्र पर सेतु बंधन करके यहाँ आ गए हैं। सुन्यो प्रभु आयो अर्थात भगवान श्री राम है वो समुद्र पर सेतु यानी खेल खेल में, कौतुक कर खेल खेल में ही समुद्र पर सेतु बंधन करके यहाँ लंका में प्रवेश कर गए हैं। तब कर गही, कर यानी हाथ में गही यानी पकड़कर पति ही भवन निज वाणी अर्थात रावण का हाथ पकड़ करके और अपने भवन में ले जा करके बोलती है। बोली परम मनोहर बानी और बहुत ही विनीत स्वर में अपने पति से अनुनय विनय की। परम मनोहर वाणी यानी विनीत स्वर में उन्होंने अनुनय विनय की, यानी चरण सार अंचल रूपा, और उसने चरण पकड़ करके और अपना अंचल पसार करके और कहा कि सुनहु वचन पिय परिहरि कोपा, यानी हे पतिदेव आप क्रोध त्याग करके मेरे वचनों को ध्यान से सुनो। सुनहु वचन पिय अर्थात हे प्रियतम मेरे वचनों को सुनो, परिहरि कोपा यानी अपना क्रोध त्याग करके और मेरी जो बात है उसे ध्यान से सुनो। नाथ बयरु कीजे ताही सो, हे पतिदेव बेर उन्हीं से कीजिएगा या उन्हीं से करना चाहिए। बुद्धि बल सकिए जीती चाहिए सो, जिसे हम बुद्धि और बल से जीत सकते हैं, जिन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। तो यानी मंदोदरी ने सुना कि भगवान श्री राम लंका में खेल खेल में ही समुद्र सेतुबंधन करके यहाँ आ गए हैं, तो उन्होंने अपने पति का हाथ पकड़ करके अपने भवन में ले जाकर बहुत ही विनीत स्वर में कहने लगी और उनका चरण पकड़कर अपने अंचल पसार करके और बहुत ही विनीत स्वर में अपने पति से कहते हुए कहा कि हे पतिदेव आप अपने क्रोध को त्याग करके मेरे वचनों को ध्यान से सुने। हे नाथ आपको ध्यान होना चाहिए या आपको वेर उसी से करना चाहिए जिसे हम बुद्धि और बल से जीत सकें। अगले में लिखा है कि तुम ही रघुपति अंतर कैसा, हे पतिदेव आप में और भगवान श्री राम में कैसा अंतर है, यानी इतना अंतर है खलु खद्योत दिनकर ही जैसा, अर्थात जुगनू और सूर्य में जितना अंतर होता है। आप जानते हैं कि जुगनू एक छोटा सा जानवर होता है जो रात्रि को आकाश में उड़ता है तो उसके पंखों से रोशनी होती है, लेकिन जब वो दिन का अर्थात सूर्योदय होता है तो सूर्योदय में चाहे वे कितने ही जुगनू उड़े उनकी रोशनी का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तभी उन्होंने कहा है कि आप में और भगवान श्री राम में तो जुगनू और सूर्य जैसा अंतर है। जिस प्रकार सूर्य सूर्य की उपस्थिति में जुगनू का प्रकाश विफल हो जाता है, उसी प्रकार भगवान श्री राम के बल पराक्रम सूर्य के सामने आपका पराक्रम कुछ भी नहीं है। अतिमधु अतिबल मधुप कैटभ जय मारे, भगवान श्री राम अर्थात ये वही भगवान है जिन्होंने अपने बल से मधु और कैटभ नामक दैत्यों को मार गिराया था। महावीर दिति सुत संगारे और दिति के पुत्र हिरण्यक्ष और हिरण्यकश्यप को मार दिया था। हिरण्यक्ष को जिन्हें वराह अवतार के अंतर्गत मारा और हिरण्या हिरण्यकश्यप जो थे, जो भक्त प्रहलाद के पिता हुआ करते थे, उन्हें उन्होंने नरसिंह रूप का धारण करके उन्होंने मारा था। जही बलि बांधी सहस भुज मारा, और जिस भगवान ने बलि को बांध लिया था और यानी सहस्र को, सहस्र बाहु को जिन्होंने मार गिराया था परशुराम अवतार के रूप में, सोई अवतरे हरण मही बारा, और वही भगवान है वो इस पृथ्वी का भार हरण करने के लिए श्री राम के रूप में अवतरित हुए हैं। तासु विरोधन कीजिए नाथा, हे पतिदेव उनका विरोध आप मत करें। काल कर्म जीव जाके हाथा है, अर्थात संपूर्ण चराचर जिनके हाथ में है, जिनके हाथ में काल कर्म और जीव यानी संपूर्ण चराचर जिनके हाथ में है, आप उनसे विरोध नहीं कीजिए, उनसे शत्रुता मोल मत लीजिए। राम ही सोपी जानकी नाई कमल पद्मात, हे पतिदेव आप मेरी मान लीजिए, आप जानकी को अर्थात सीता को श्री राम को सौंप दीजिए और उनके चरण कमलों में अपना सर नवाइए। नाई, नाई मतलब नवाइए, कमल पद्मात अर्थात उनके चरण कमलों में अपना सर नवाइए। सुत कहूँ राज समर्पिवन, और अपना जो राज्य है वो अपने पुत्र को समर्पित करके और वन में जाकर भगवान श्री राम के भजन कीजिए। जाई भजिए रघुनाथ, अर्थात वन में जाकर के भगवान का भजन कीजिए। तो आप इसे कैसे लिखेंगे कि तुम्हें ही अर्थात हे पतिदेव आप और भगवान जो श्री राम है उनमें तो सूर्य और यानी सूर्य और जो ये रात्रि को विचरण करने वाले जुगनू है उनके जितना अंतर है, जिन्होंने अपने बल के साथ मधु और कैटभ दैत्यों को मार गिराया था, जिन्होंने दिति के पुत्र हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यप को का संहार किया था, जिन्होंने अपने राजा बलि को, जिन्होंने तीन पैरों से यानी जो से राजा बलि जिसको गर्व हो गया था उन्हें बांध लिया था और सहस्रबाहु को जिन्होंने मार गिराया था, वही भगवान श्री राम के रूप में यहाँ इस पृथ्वी का भार हरण करने के लिए अवतरित हुए हैं। उनसे आप विरोध मत करें, क्योंकि जिनके हाथ में काल, कर्म और जीव अर्थात संपूर्ण चराचर जिनके हाथ में है, रामई सौंपी जानकी अर्थात आप माँ सीता को अर्थात जानकी को, सीता को श्री राम को सौंप दीजिए या लौटा दीजिए और उनके चरण कमलों में सर नवाइए। सुत कहूँ राज समर्पित वन, और अपना राज्य जो है वो अपने पुत्र को समर्पित करके और वन में जाकर भगवान श्री राम का भजन करें ताकि आपका कल्याण हो सके। आगे देखिए, आगे उन्हें समझाते हुए क्या कहती है, नाथ दीन दयाल रघुराई, नाथ दीन दयाल रघुराया रघुराई, बाघ सन्मुख गए न खाई। हे पतिदेव, भगवान श्री राम तो इतने दयालु हैं, भगवान श्री राम तो इतने दयालु हैं, आपने देखा होगा कि शरणागत गए हुए की तो गए हुए को तो बाघ भी नहीं खाता, बाघ सन्मुख गए न खाई, अर्थात शरणागत की रक्षा बाघ भी करता है। बाघ भी जब कोई जीव जंतु उसके शरणागत में चला जाता है तो वह भी उनकी रक्षा करता है। तो ये तो भगवान श्री राम दीनों के पर दया करने वाले हैं। चाहिए करण सो सब करी बीते, तुम सुर चर तुम सुर असुर चराचर जीते। हे पतिदेव, आपने जो भी अपने मन में था आप सब कुछ कर चुके हैं। चाहिए करण अर्थात जो हम तुम करना चाहते थे सब करी जीते, अर्थात आपने सब कुछ कर लिया है। और सुर असुर चराचर जीते, और आपने देवता और राक्षस और संपूर्ण चराचर के जीवों को आपने जीत लिया है। यानी जितना आप करना चाहते थे उतना कर लिया है। संत कहे ऐसी नीति दशानन, हे दशानन, संतों ने ऐसा कहा है, संतों ने ऐसी नीति बताई है कि चौथे पन जाई नृप कानन, यानी चौथी अवस्था में या चौथे आश्रम में राजा को वन में चले जाना चाहिए। अर्थात जो ब्रह्मचर्य आश्रम है, गृहस्थ आश्रम है, संन्यास है और वानप्रस्थ है। वानप्रस्थ आश्रम जो है वो छिहत्तर से लेकर के सौ वर्ष तक जो माना गया है, उसके अनुसार व्यक्ति को सब कुछ छोड़ करके अपना आत्म कल्याण करने के लिए वन में चले जाना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि चौथे वन में आप चल रहे हो और चौथे वन में आपको वन में चले जाना चाहिए। तासु भजन कीजिए तह भरता, हे भरतार अर्थात हे पतिदेव, आप भगवान श्री राम के भजन कीजिए। जो कर्ता पालक संहर्ता, अर्थात जो इस सृष्टि के कर्ता है, पालन करता है और संहारक करता है, यानी भगवान विष्णु को इस सृष्टि का संहारक करता, पालक करता और इस सृष्टि का संहारक करता माना जाता है। तो कहते हैं कि हे हे नाथ, भगवान श्री राम बहुत दयालु है। जैसे बाघ भी अपने शरणागत की रक्षा करते हैं तो वो तो भगवान श्री राम है। यदि आप उनके शरण में जाएंगे तो आपकी अवश्य रक्षा करेंगे, आपका कल्याण करेंगे। और आप तो आपने यानी जो कुछ चाहा था आपने सब कुछ कर लिया। आपने देवता और मनुष्यों को, देवताओं को, राक्षसों को, संपूर्ण चराचर को जीत लिया था। सुर असुर अर्थात इसमें है ना यमक अलंकार भी है, सबंग यमक है इसमें। संत कहे ऐसी नीति दशानन, अर्थात संत कहते हैं कि इस प्रकार की नीतियों के बारे में बखान करते हैं कि चौथे वन में राजा को, अर्थात चौथे जो आश्रम है, चौथे आश्रम में राजा को वन में जाकर के निवास करना चाहिए। हे पतिदेव, आपको भगवान श्री राम का भजन करना चाहिए, जो कि इस सृष्टि के कर्ता है, पालक करता है, पालन करने वाले हैं और इस पृथ्वी के अर्थात संहारक कर्ता भी हैं। सोई रघुवीर प्रणत अनुरागी, बजहुनाथ ममता सब त्यागी।
हे पतिदेव, आप भगवान रघुवीर से अर्थात भगवान श्री राम से प्रीति कीजिए और अपने मन की संपूर्ण ममता और मोह को छोड़ करके, त्याग करके भगवान श्री राम से अनुराग करें, प्रेम करें। मुनिवर जतन करहु जय लागे, भूप राज तजी होहु बैरागी। मुनिवर जतन करही जही लागी और भूप राज तजी होई बैरागी, अर्थात भगवान को प्राप्त करने के लिए मुनि तपस्वी यत्न करते हैं, प्रयास करते हैं। मुनि और तपस्वी जिस जैसे भगवान को प्राप्त करने के लिए यत्न करते हैं, राजा अपना राज्य छोड़ करके वैराग्य धारण करते हैं। सोई कौशलाधीश रघुराया, वही कौशल नरेश के रूप में भगवान श्री राम के रूप में आयु करण तो ही पर दया, और वही आप पर दया करने के लिए अर्थात आपका कल्याण करने के लिए स्वयं भगवान कौशलाधीश के रूप में यहाँ आए हैं। जो पिय मानहु मोर शिखावन, हे प्रियतम, हे पतिदेव, यदि आप मेरी शिक्षा मानते हैं तो सुजस हो तिहु पुर अति पावन, सम यानी तीनों लोकों में आज का आपका जो पावन यश है वो फैल जाएगा, सर्वत्र तीनों लोकों में आपके का पावन यश विस्तीर्ण हो जाएगा। अस कही नीर नयन नीर भरी गही पद कंपति गात, अर्थात ऐसा कहते कहते मंदोदरी के आंखों में आंसू आ जाते हैं और अपने यानी कंपित गात अर्थात शरीर के कांपते हुए वह अश्रुधारा बहाती हुई और उन्होंने कहा कि हे पतिदेव, आपको भगवान श्री राम का भजन करना चाहिए ताकि मेरा जो सौभाग्य है अर्थात मेरा जो सुहाग है वह भी अचल हो सके। अहिवात का अर्थ होता है सुहाग, यानी मैं भी पतिव्रता रह सकूं। अगले देखिए, अगले में लिखा है कि सजल नयन कर जुग कर जोरी, सजल नयन कह जुग कर जोरी, सुनहु प्राणपति विनति मोरी। अपने नेत्रों में अश्रु जल बहाती हुई जुग कर जोरी, दोनों हाथ जोड़ करके, जुग यानी युग, युगल यानी दोनों हाथ जोड़ करके, और कहा कि सुनहु प्राणपति विनती मोरी, हे प्राणपति मेरी विनय मेरी विनती को सुनिए। कंतन राम विरोध परिहरऊ, हे पतिदेव श्री राम से जो विरोध है उसे छोड़ दीजिए, परिहरु त्याग दीजिए। जानि मनुज जनि हट मन दरू, और जो हट आपने श्री राम को एक मनुष्य मान करके धारण कर रखा है, जानी मनुज यानी भगवान श्री राम को आपने मनुष्य जान करके जो हट धारण कर रखा है उस हट को भी छोड़ दीजिए, क्योंकि भगवान विष्णु है, भगवान श्री राम है, वो क्या है, विश्व रूप रघुवंश मणि करहु वचन विश्वास। आप मेरे वचनों में मेरी बातों में विश्वास कीजिए। ये रघुवंश मणि अर्थात भगवान श्री राम है, वो विश्व रूप है, अर्थात संपूर्ण संसार इन्हीं में समाहित है। मेरे वचनों पर आप विश्वास कीजिए। लोक कल्पना वेद कर अंग अंग प्रतिजास, यानी संपूर्ण संसार के जो अंग हैं, इनके जो शरीर के अंग हैं, उनमें संपूर्ण संसार की कल्पना की गई है। संपूर्ण संसार इन्हीं के अंगों में निवास करता है। आगे देखिए, अब कहाँ कहाँ अंगों में क्या क्या निवास करते हैं उसके बारे में इन्होंने क्या क्या बताया है। देखिए आगे लिखें कि पद पाताल शीश अजधामा। हे पतिदेव, भगवान श्री राम जो है पद पाताल, भगवान श्री राम के पैर पाताल हैं। शीश अजधामा अर्थात अजधामा यानी ब्रह्मलोक है, उनका मस्तिष्क ही ब्रह्मलोक है। अपर लोक अंग अंग विश्रामा, अन्य लोक भी उनके अंग अंग में विश्राम करते हैं, या अन्य अंगों की, अन्य अंगों में भी अलग अलग जो लोक हैं या अन्य जो उपादान है सृष्टि के, संपूर्ण उनके अंग में विराजमान है। भ्रकुटी विलास भयंकर काला, उनकी भ्रकुटी ही भयंकर काल है। नयन दिवाकर नेत्र सूर्य हैं। कच घनमाला, कच यानी केश, घनमाला यानी बादलों का समूह, अर्थात सृष्टि में जो बादलों का समूह है वे उनका केश हैं, उनके केश ही बादलों का समूह है, नेत्र उन सूर्य हैं और उनकी भ्रकुटी है वो भयंकर काल हैं। यानी जब उनकी भ्रकुटी टेढ़ी हो जाती है तो इसका अर्थ है कि सृष्टि में प्रलय होने वाली है। जासु घ्राण अश्विनी कुमारा, घ्राण नासिका यानी उनकी नासिका अश्विनी कुमार है। निशि अरु दिवस, अरु निशि यानी रात्रि, अरु दिवस यानी रात और दिन, निमेष अपेरा, निमेष का अर्थ होता है आंखों का झपकना, अर्थात उनकी आंखें झपकना यानी आंख बंद करना और खोलना रात्रि और दिन है। अर्थात जब वे बंद कर लेते हैं आंखें तो रात्रि हो जाती है और जब आंखें खोलते हैं तो दिन हो जाता है, अर्थात उनकी पलक झपकना दिन और रात का बनना है। श्रवण दिशा दस वेद बखाने, श्रवण, श्रवण यानी कान, दिशा दस, अरे दसों दिशाएं उनके कान दसों दिशाएं हैं, ऐसा वेद कहते हैं। मारुत श्वास अर्थात इस पृथ्वी पर जो वायु चल रही है उनका सांस ही वायु है। निगम निज वाणी और वेद, निगम यानी वेद, निगम का अर्थ होता है वेद, उनकी वाणी ही वेद है। यानी पाताल उनके पद हैं यानी चरण हैं, ब्रह्मधाम उनका मस्तिष्क है, अन्य जो लोक है वो भी उनके अंगों में विश्राम करते हैं। भ्रकुटी में भयंकर काल का निवास है, अर्थात भ्रकुटी ही भयंकर काल है। उनके नेत्र सूर्य हैं और उनके केश बादलों का समूह है। उनकी नासिका अश्विनी कुमार है, अश्विनी कुमार ही उनकी नासिका है और आंखों का झपकना ही दिन और रात का बनना है। और यानी श्रवण दिशा दस वेद बखानी, अर्थात दसों दिशाएं उनके कान हैं, ऐसा वेद कहते हैं। मारुत श्वास यानी पृथ्वी पर विचरण करने वाली जो हवा है, प्रवाहित होने वाली हवा है, वो उनके सांस है। और निगम निज वाणी और वेद उनकी वाणी है।
अधर लोभ जम दर्शन कराला, अधर लोभ यानी इस सृष्टि में लोभ है वो उनके होठ हैं। जम दर्शन कराला अर्थात यम है वो उनके दांत हैं। माया हास, इस संसार में जो हास्य है वो उनकी माया है। बाहु दिक्पाला, और इनकी जो भुजाएं हैं वो दसों दिशाओं की रक्षक हैं। आनन अनल, उनका मुख अग्नि है। अंबुपति जीहा, और उनकी जीभ ही वरुण है। उत्पत्ति पालन प्रलय समीहा, समीह का अर्थ होता है चेष्टा या हरकत या कार्य, अर्थात इस सृष्टि की उत्पत्ति करना, पालन करना और प्रलय करना, ये उनकी चेष्टाएं हैं। उत्पत्ति इस, अर्थात इस सृष्टि की उत्पत्ति, पालन और प्रलय उनकी चेष्टाएं हैं। रोम राज्य अष्टादश भारा, रोम राज्य अष्टादश भारा, इस पृथ्वी पर अठारह प्रकार की जो वनस्पतियां हैं वो उनकी रोमावली है, अर्थात शरीर पर जो बाल हैं वो अठारह प्रकार की वनस्पतियां इस पृथ्वी पर जितनी भी है वो ये उसकी रोमावली के रूप में अवस्थित हैं। अस्थि शैल अर्थात पर्वत ही उनकी हड्डियां हैं, और सरितानस जारा, और उनके शरीर में बहने वाली नाड़ियां ही नदियां हैं, अर्थात नदियां हैं वो नाड़ियां हैं। उदर उदधि यानी उनका पेट समुद्र है। अधगो जातना, जातना का अर्थ नर्क, और अधगो यानी गुप्तेंद्रियां, अर्थात गुप्तेंद्रियां ही उनके नर्क हैं, यात्रा है। और जग में प्रभु का बहुकल्पना, अर्थात इस संसार की जो संपूर्ण कल्पना है वो प्रभु श्री राम में निवास करती है। आगे क्या लिखा है देखिए। अहंकार शिव, शिव अहंकार है। बुद्धि अज, ब्रह्मा जी बुद्धि हैं। मन शशि यानी चंद्रमा मन है। चित्त महान, महान का अर्थ यहाँ पर है विष्णु, और उनके, उनका हृदय ही विष्णु है। अर्थात उनका अहंकार शिव है, उनकी बुद्धि ब्रह्मा है, और उनका मन चंद्रमा है, और उनका हृदय है वो महान विष्णु है। मनुजवास सचराचर रूप राम भगवान, अर्थात संपूर्ण चराचर सृष्टि का निवास करने वाले ही भगवान श्री राम हैं। अस विचार सुनु प्राणपति प्रभुसन बयरु बिहाई, ऐसा विचार करके यानी इन बातों को विचार करके हे प्राणपति आप भगवान श्री राम के सम्मुख जाकर के और उनसे जो बैर भाव है वो त्याग दीजिए, बिहाई छोड़ दीजिए, बयरू यानी बेर, प्रभुसन भगवान श्री राम के सम्मुख जाकर के हे प्राणपति अपने बेर को छोड़ दीजिए। प्रीति करहु रघुवीर पद, और आप भगवान श्री राम के चरणों में प्रेम कीजिए। मम अहिबात न जाई, ताकि मेरा जो सौभाग्य है, मेरा सुहाग है, वो सदा के लिए बना रहे।
सांझ जानि दस कंदर भवन गयो बिलखाए। सांझ जानि दस कंदर अर्थात संध्या समय जानकर के दशकंधर रावण अर्थात लंकेश बिलखता हुआ उदास मन से जब अपने भवन की ओर जाता है, तब मंदोदरी रावण ही बहुरी कहा समझाए। तब मंदोदरी अर्थात रावण की पत्नी मंदोदरी उनके पास जाकर के पुनः उसे समझाती है, भांत भांति अर्थात बहुत समझाती है। और वो क्या कहती है? वो कहती है कि कंत समुजमन तजहु कुमति ही, हे पतिदेव आप अपने मन की कुबुद्धि को छोड़ करके मेरी बात को समझिए। सोहन समर तुम ही रघुपति ही, आप और भगवान श्री राम में युद्ध शोभा नहीं देता है। सोहन मतलब शोभा नहीं देता है, समर यानी युद्ध, तुम ही रघुपति है अर्थात भगवान श्री राम में और आप में युद्ध शोभा नहीं देता है। रामानुज लघु रेग खंचाई, रेख खंचाई नहीं लांग लांगे हो असी मनुसाई। हे पतिदेव याद कीजिए, उनके छोटे भाई लक्ष्मण ने एक छोटी सी धनुर्रेखा खींची थी और आप उस धनुष रेखा को नहीं लांग पाए। यह तो आपकी मनुष्यता है, यह तो आपकी पौरुष है। मनुष्य मतलब होता है पौरुष, ये तो आपका पौरुष है। प्रिय तुम ताही जीतब संग्रामा, जाके दूत करे ये कामा। हे पतिदेव आप उन्हें जीतने चले हैं जिनके दूत भी इतना बड़ा काम कर देते हैं। प्रिय तुम ताही जीतब संग्रामा अर्थात आप उन्हें जीतने चले हैं, उनसे विजय प्राप्त करने चले हैं जिनके दूत भी इतना काम कर डालते हैं, अर्थात इतने महान कार्य कर देते हैं। कौतुक सिंधु लांघ तव लंका, खेल खेल में उनके दूत ने संपूर्ण समुद्र को लांघ करके लंका में आ गए। और आयो कपि केहरी असंका, और वह वानर रूपी सिंह आपकी उस सभा में असंक अर्थात निडर होकर के खड़ा हो गया था, निडर होकर के और समुद्र को लांघ करके लंका में प्रविष्ट कर गया था। आगे देखिए, रखवारे हति विपिन उजाड़ा, और उस वानर ने रखवारे यानी रक्षक, हति यानी मार दिए, विपिन यानी बाग, उजारा यानी उजाड़ दिया। और उस वानर ने आपके रखवालों को मार दिया, अर्थात रखवालों के का वध किया और आपके बाग को उजाड़ दिया। देखत तो ही अच्छ तो ही मारा, और आपको आपके देखते देखते आपके पुत्र अक्षय कुमार को मार दिया। जारी सकलपुर कीने सिछारा, जारी सकलपुर जला दिया, सकल संपूर्ण पूरे नगर, आपके संपूर्ण नगर को अर्थात संपूर्ण लगा लंका नगर को जला करके और राख कर दिया था। कहाँ रहा बल गर्व तुम्हारा, उस समय तुम्हारा ये गर्व कहाँ चला गया था, घमंड कहाँ चला गया था। अब पति मृषा गाल जनि मारहु, हे पतिदेव अब आप व्यर्थ की डींग नहीं हाँकिए, अर्थात व्यर्थ के गाल मत बजाइए। गाल जनि मारहु मृषा यानी व्यर्थ में, हे पतिदेव मृषा यानी व्यर्थ, अब आप व्यर्थ में अपने गाल मत बजाइए। मोर कहा कछु हृदय विचारो, और जो मैं कहती हूँ उसे आप अपने हृदय में विचार कीजिए, धारण कीजिए। पति रघुपति ही नृपति जनि मानहु, और अग जगनाथ अतुल बल जानहु, आपने रघुपति अर्थात भगवान श्री राम को एक साधारण राजा या मनुष्य रूपी राजा के रूप में समझा है। अग जगन्नाथ अतुल बल जानहु, आप उनके अतुल बल और उनके पराक्रम शौर्य के बारे में नहीं जानते हैं। उनके शौर्य के बारे में आप सुनना चाहेंगे तो बताना चाहूँगा, चाहूँगी कि बाण प्रताप जाने मरीचा, इनके बाण का प्रताप या बल पराक्रम जो है वो मरीचि जानता है। तासु कहा माना ही नहीं नीचा, अर्थात आपने उनकी कही हुई बात को भी नहीं माना। अर्थात मरीचि ने पहले मना किया था, मरीचि ने कहा था कि ये भगवान विष्णु है और आप इन्हें मत मारिए या इन पर इनसे आप विरोध मत कीजिए, लेकिन उन्होंने मरीचि की बात को नहीं माना। मरीचि जो कि यानी स्वर्ण हिरण के रूप में भगवान के सामने आए थे। जनक सभा अगणित भूपाला, और वो याद दिलाती हुई कहती है कि हे पतिदेव, आप जनक की उस सभा को याद कीजिए जिसमें अनगिनत राजा लोग उपस्थित थे, और रहे तुमहु बल अतुल विशाला, और अति विशाल बल पराक्रम वाले आप भी वहां पर स्वयं उपस्थित थे। भंजी धनुष जानकी बियाई, और श्री राम ने धनुष तोड़ करके सीता जी से विवाह किया था। तब संग्राम जीतहु किंताही, तो उस समय आपने युद्ध करके सीता को क्यों नहीं जीत लिया। सुरपति सुत जानई बल थोरा, सुरपति, सुरपति यानी इंद्र, इंद्र के पुत्र जयंत जिनका नाम था, इंद्र के पुत्र जयंत है, वो भगवान के प्रताप को जानते हैं, भगवान के बल को जानते हैं। राखा जियत आंख गई फोड़ा, जिन्हें एक आंख फोड़ करके और जिन, जिन्हें यानी प्राणदान दिया था। यानी कहा जाता है कि जयंत जो है उन्होंने सीता जी के पैर में चोंच मारी थी। थोड़ी लंबी कथा है लेकिन संक्षेप में बताना चाहूँगा कि जयंत जिन्होंने उनके पैर में चोट मार दी थी और सीता जी ने कहा कि इन्होंने यानी दुष्वृत्ति के आधार पर मेरे पैर में चोंच मारी है, तब श्री राम ने अपना बाण छोड़ा और जिधर वो जयंत उड़ता गया और उनका बाण है वो पीछा करता गया। और कहा जाता है कि आखिर जब उन्होंने त्राहिमाम त्राहिमाम कर भगवान श्री राम के चरणों में आकर गिरे, तब उन्होंने कहा कि मेरा छोड़ा हुआ बाण एक बार लक्ष्य संधान किए बिना नहीं रह सकता। तो उन्होंने एक आंख फोड़ करके और उसे जीवन दान दिया था, उसे बचा दिया था। आज भी कौवा जो है वो टेढ़ा देखता है, ये कहा जाता है। सुपनखा के गति तुम देखी, अर्थात शूर्पणखा की गति तो आपने देखी है, दशा तो आपने देखी है, तदपि हृदय नहीं लाज विशेष, फिर भी आपके हृदय में लज्जा नहीं हो रही है, फिर भी आप लज्जित नहीं हो रहे हो।
और उन्होंने आगे क्या बताया कि बदि विराध खरदूषण ही लीला हत्यो कबंध, और उन्होंने विराध और खरदूषण जैसे राक्षसों का वध किया था। बदि यानी विराध, खर और दूषण जैसे, विराध, खर, दूषण जैसे राक्षसों का जिन्होंने वध किया था। लीला हत्यो कबंध, और कबंध राक्षस की जिन्होंने हत्या की थी। बाली एक सर मारो, जिन्होंने एक ही बाण से बाली को मार गिराया था। और ते ही जानव दशकंद, हे दशकंद अर्थात रावण या हे पतिदेव, आप उनको नहीं जानते हैं। जेहि जलनाथ बंदायु हेला, जेहि जलनाथ, जलनाथ यानी समुद्र, बंदायु हेला, हेला यानी खेल खेल में, बंदायु बांध दिया, जिन्होंने खेल खेल में संपूर्ण समुद्र पर सेतु बंधन किया था। उतरे प्रभुदल सहित सुबेला, और अपने सेना सहित इस समुद्र तट पर उतर आए थे। कारुणिक दिनकर कुल केतु, कारुणिक यानी दयालु हैं, दिनकर कुल और दिनकर यानी सूर्य वंश के श्री राम या सूर्य वंश की ध्वजा स्वरूप श्री राम है, वो बहुत दयालु हैं। दूत पठाए वो तब हित हेतु, और आपके हित के लिए, आपके कल्याण के लिए उन्होंने अपने दूत को भेजा था, अर्थात हनुमान को भेजा था, अंगद को भेजा था, ताकि वो मान जाएं और अर्थात सदगति को धारण कर लें, लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया। सभा माजते तव बल मत्था, और आपकी सभा के मध्य उन्होंने आपके बल को कुचल डाला था, मत्था यानी कुचल डाला था। करी बरूथ महु मृगपति जत्था, जिस प्रकार सिंह जो है वो हाथियों के झुंड को तितर बितर कर देता है, उसी प्रकार आपके बल को उन्होंने कुचल डाला था। अंगद हनुमत अनुचर जाके रणबांकुरे वीर अतिबांके, अर्थात युद्ध विद्या में कुशल प्रवीण अंगद और हनुमान जैसे जिनके सेवक हैं, भला आप उनका क्या बिगाड़ सकते हैं। आगे उन्होंने लिखा है कि तही कहें पिए पुण्य नर कहूं, और हे प्रियतम आप बार बार उन्हें मनुष्य कहते हैं। मुदा मान ममता मद बेहु, आप यानी अभिमान, ममता और मद में बहते हुए, अर्थात इनके वशीभूत होकर के, और आप इन्हें बार बार मनुष्य के रूप में जानते हैं, मनुष्य कहते हैं, जो कि आपकी भूल है। अहम कंत कृत राम विरोधा, हे प्रियतम राम से आपने विरोध किया और काल विवश मन उपजन बोधा, यानी जो व्यक्ति काल के वशीभूत होता है उनके मन में किसी भी प्रकार का बोध नहीं होता है, अर्थात वह अपनी बुद्धि को, जिनकी बुद्धि नष्ट हो जाती है, काल के विवश व्यक्ति की बुद्धि नष्ट हो जाती है और वह भगवान से भी विरोध कर बैठता है। काल दंड गही काहुन मारा, हे पतिदेव काल दंड देकर के किसी को मारता नहीं है। काल दंड गही काहुन मारा, काल दंड देकर के किसी को मारता नहीं है। हरई धर्म बल बुद्धि विचारा, यानी वह क्या करता है, व्यक्ति के धर्म, बल और बुद्धि और उनके विचारों का हरण कर लेता है। जब व्यक्ति के धर्म, बल, बुद्धि और विचारों का हरण हो जाता है तो वह व्यक्ति अनुचित कार्य करता है और उस अनुचित कार्य का फल उसे अवश्य ही मिलता है। निकट काल जही आवत साई, है पतिदेव काल जिनके निकट होता है तही भ्रम होहु तुम्हारे नहीं, उसे आपकी तरह ही भ्रम होता है, यानी वह आपकी तरह ही भ्रमित होता है। बहुत ही सुंदर है। आगे लिखा है कि दुई सुत मरे दहेउ पुर अजहु पुर पूर पिय देव, अर्थात दुई सुत आपके दोनों पुत्र मर गए, संपूर्ण आपका नगर जल गया, देहुपुर अर्थात और अजहु पूर पिय देव, अब भी आपके देह में, आपकी देह में घमंड है, अर्थात भगवान के प्रति विरोध है। कृपा सिंधु रघुनाथ भजी नाथ विमल जसलेव, हे प्रतिदेव कृपा सिंधु भगवान श्री राम के भजन करके और ये जो विमल पवित्र यश है वो प्राप्त कीजिए। आगे जब रावण माना ही नहीं और रावण को मारना पड़ा, तब मरने के बाद में मंदोदरी क्या कहती है और उनकी, उनके शव के पास जाकर के और मंदोदरी कहती है कि तव बलनाथ डोल नित धरणी, तेजहीन पावक शशि तरणी। हे पतिदेव, आपके बल से ये पृथ्वी डोलती थी, डगमगाती थी और आपके तेज के सामने अग्नि, चंद्रमा और सूर्य ये तेजहीन थे। अर्थात आपका इतना तेज था कि चंद्रमा, सूर्य और अग्नि भी तेजहीन लगते थे। आपके बल से संपूर्ण पृथ्वी डगमगाती थी, कांपती थी। शेष कमट अहि सकहिन बारा, स्वयं शेषनाग और जो कच्छप है वह भी आपके भार को सहन नहीं कर पाता था। कहा जाता है कि कई कहते हैं कि पृथ्वी जो है वो शेषनाग के फन पर है, कई कहते हैं कि पृथ्वी जो है वो कछुए की पीठ पर है। तो उन्होंने कहा कि जब वो पृथ्वी को धारण करते थे तो आपके भार से शेषनाग और कच्छप भी घबरा जाते थे। सोतन भूमि परेउ भरी छारा, और वही तन वही शरीर है आज इस भूमि पर धूल से भरा हुआ, धूल से सना हुआ पड़ा है। वरुण कुबेर सुरेश समीरा, वरुण धन के देवता कुबेर, सुरेश यानी इंद्र और वायु। रन सन्मुख धरि काहुन धीरा, युद्ध में आपके सम्मुख बिल्कुल भी धैर्य नहीं धारण कर सकते थे। यानी आपसे युद्ध करते समय वरुण, कुबेर और देवता इंद्र, देवराज इंद्र और वायु भी युद्ध में आपसे नहीं जीत सकते थे, आपके युद्ध कौशल के सामने नहीं टिक पाते थे। भुजबल जीते हो काल जमसाई, हे पतिदेव आपने अपनी भुजाओं के बल पर काल को भी जीत लिया था, आज परेउ अनाथ की नहीं, और वही पराक्रम और बल के धनी इस पृथ्वी पर आज अनाथ की तरह पड़ा हुआ है, परेउ यानी पड़ा हुआ है। जगत विदित तमुरी बबुताई, जगत विदित तुम्हारी प्रभुताई, संपूर्ण संसार तुम्हारी प्रभुता, तुम्हारे बल पराक्रम शौर्य को जानता था। सुत परिजन बल वर्णन जाई, आपके पुत्र और परिवारजनों के बल का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता, अर्थात विशाल बल के धनी थे। रवि राम विमुख उस हाल तुम्हारा, भगवान श्री राम से विमुख होने पर, विरोध करने पर यह हाल तुम्हारा हो गया है। और रहान को कुल रो नियारा, और आपके वंश में कोई रोने वाला भी नहीं है। आज भगवान का विरोध करने से आपका यह हाल हो गया है कि आपके वंश में कोई रोने वाला भी, रो निहारा अर्थात रोने वाला भी, कुल यानी वंश में, वंश में रोने वाला भी नहीं रहा है। तब बस विधि प्रपंच सब नाता, तब विधि यानी उस समय जिस समय तुम जीवित थे, संपूर्ण विधि के प्रपंच सब, संपूर्ण विधि के विधाता के जो नियम थे वो तुम्हारे हाथ थे। और समय दिशिपनित नावई माथा, और समस्त दिशाओं के राजा हैं वो तुम्हें मस्तिष्क नवाया करते थे, अर्थात जितने भी इस पृथ्वी पर राजा थे वो आपसे नमन करते थे, आपके सामने झुकते थे। अब तब सिर भुज जम्बुक खाई, और आज तुम्हारे उन्हीं मस्तिष्क को ये जो श्रृगाल हैं वो खा रहे हैं, अर्थात ये जो गीदड़ खा रहे हैं। राम विमुख यह अनुचित नहीं है पतिदेव, जो भगवान के विमुख होता है, भगवान से बेर करता है, उन्हीं के लिए ये कोई अनुचित भी नहीं है, अर्थात उचित यही है जो आपकी गति हुई है। काल विवशपति कहा न माना, काल के वश में मेरे पति ने मेरा कहा नहीं माना। और अब जगन्नाथ मनुज कर जाना, और संपूर्ण संसार के स्वामी भगवान श्री राम को जिन्होंने मनुष्य के रूप में जाना था, मनुष्य के रूप में समझा था। जान्यो मनुज, जान्यो मनुज करि दनुज कानन दहन पावक हरिश्वम, अर्थात जिन्होंने देवताओं का नाश करने वाले, देवताओं के उस वन का नाश करने वाले उस अग्नि रूपी भगवान स्वयं को जिन्होंने मनुष्य के रूप में जाना था। जेहि नमत शिव ब्रह्मादिसुर, और जिस भगवान को शिव ब्रह्मा और देवता जिन्हें सर नवाते थे, पिय भजहु नहीं करुणामयम, अर्थात उनका भजन आपने नहीं किया। आजन्म ते परद्रोह रत, और जन्म से लेकर मृत्यु तक दूसरों से वैर विरोध करने में व्यस्त रहे। पापोगमय, और पापों के समूह से छाए रहे, अर्थात पाप ही पाप किया, किया। तब तनु अयम तुम दियो निज धाम राम नमामि ब्रह्मा निरामयम, और इतने पापी घमंडी और पतित आत्मा को भी भगवान ने अपना धाम अर्थात ब्रह्म धाम दे करके कल्याण किया है। तो मैं बार बार इस श्री राम ब्रह्म रूपी श्री राम को नमन करती हूँ।
अजहरनाथ रघुनाथ सम, अजहनाथ रघुनाथ सम कृपा सिंधु नयान, यानी भगवान श्री राम के समान कृपा सिंधु इस संसार में कोई नहीं है। जोगी वृंद दुर्लभ गति तो ही दीन भगवान, जो गति अर्थात जो गति मुनि तपस्वियों को भी दुर्लभ होती है वही गति आपको भगवान ने दी है, अर्थात आपका कल्याण किया है, आपका वध है वो भगवान श्री राम के हाथों हुआ है। इसका अर्थ है कि आपका कल्याण किया है। जो गति देवता मुनि और तपस्वियों को भी प्राप्त नहीं होता है वही गति भगवान ने आपको दी है। तो इससे बड़ा अहोभाग्य आपका क्या हो सकता है। ये था आपका लेसन। जय हिंद, जय भारत। प्रिय विद्यार्थियों से अनुरोध करना चाहूँगा कि आपको पसंद आया होगा और ये व्याख्या आपके समझ में आ रही होगी। ये कहाँ समझ में नहीं आ रही है तो आप यानी आपके जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें बता सकते हैं, मेरे पास लिख करके दे सकते हैं, आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के माध्यम से भी बता सकते हैं। तो अगले वीडियो तक जय हिंद, जय भारत।